हेलो दोस्तों, welcome back to a new video. आज हमारे सामने खड़ी है रेनो की kwid. अगर आपका बजट साढ़े पाँच से साढ़े सात लाख के बीच का है और आप एक माइक्रो एस यू वी चाहते हैं, अल्टो, डेटसन गो और इयोन वगैरह आप देख चुके हैं, तो पक्का इस कार को अपनी लिस्ट में कंसिडर करिएगा। जिस प्राइस रेंज में आपको ये कार मिलती है उसके हिसाब से काफी अच्छे खासे फीचर्स ये कार आपको ऑफर करती है। दोस्तों टोटल तीन वेरिएंट्स में अवेलेबल है, R X C, R X L, R X T और एक टॉप मॉडल आता है इसका climber. प्राइस स्टार्ट होता है साढ़े पांच लाख से और जाता है साढ़े सात लाख तक ऑन रोड। फिलहाल जो ये वेरिएंट हमारे सामने खड़ा है वो है आर एक्स टी। ये आपको मैनुअल और ऑटो में दोनों में देखने को मिल जाएगा। अगर प्राइस की बात करें तो ये पड़ेगा इसका six point four zero lakh manual का और वही चला जाता है six point nine zero lakh on road आपके ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन का। तो इसी के R X T manual variant का आज हम कंप्लीट वॉक अराउंड करेंगे और देखेंगे कि क्या क्या ये कार हमको फीचर्स ऑफर करती है। दोस्तों शुरुआत करते हैं फ्रंट प्रोफाइल से। तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरह की फ्रंट प्रोफाइल ये कार आपको ऑफर करती है। बीच में बड़ा सा रेनो का लोगो, इसका जो फ्रंट ग्रिल है एकदम यूनिक डिजाइन वाली ग्रिल आपको यहाँ देखने को मिलेगी, जो कि ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में नहीं है, मैट फिनिश में आपको ये फ्रंट ग्रिल ऑफर करी जाती है। नंबर प्लेट की प्लेसमेंट, वहीं थोड़ा नीचे जाएंगे तो रेडिएटर ग्रिल भी आपको कुछ इस तरह की देखने को मिलेगी। और ये रही अंडर बॉडी, साथ ही साथ एक सौ चौरासी एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस ये कार आपको ऑफर करती है। दोस्तों चलिए बात करते हैं लाइट सेटअप की। तो आपको यहाँ पे L E D D R L plus indicators offer किए जाते हैं। वहीं नीचे हेडलाइट की बात करें तो आपको लो बीम और हाई बीम के लिए दोनों में हेलोजन का सेटअप देखने को मिलता है। फॉग लैम्प की प्लेसमेंट आपको यहाँ देखने को नहीं मिलेगी। बॉडी लाइन पे आप क्रीचेस देख सकते हैं, कुछ इस तरह से आपको बॉडी लाइन पे क्रीचेस मिलेंगे जो काफ़ी बढ़िया लग रहे हैं। फ्रंट वाइपर्स आप देखिए, कुछ अलग तरह के front wipers, single front wipers आपको यहाँ देखने को मिल जाएंगे। फ्रंट में एंटीना जो कि आपकी तार निकली हुई है, एंटीना आपका वायर्ड एंटीना इसमें देखने को मिलता है। वॉशर फ्लूइड, तो ये रही आपकी साइड प्रोफाइल। अगर साइड प्रोफाइल की बात करें तो आपको three seven three one M M की इसकी लंबाई मिलती है, one five seven nine M M की इसकी चौड़ाई मिलती है और one four seven four M M की इसकी हाइट मिलती है। दोस्तों व्हील आर्चेज आप देख लीजिए, आपको मैट ब्लैक फिनिश में व्हील आर्चेज काफी अच्छे बॉक्सी डिजाइन में देखने को मिल जाएंगे। टायर्स आप देख सकते हैं, आपको स्टील रिम्स ऑफर किए जाते हैं, प्लस सिल्वर कलर के व्हील कवर्स आपको इसमें लगाए गए हैं। टायर का साइज देखें तो one sixty five seventy R fourteen inches के आपको ट्यूबलेस रेडियल टायर्स यहाँ ऑफर किए जाते हैं। फ्रंट सस्पेंशन आप देख सकते हैं, कुछ इस तरह का फ्रंट सस्पेंशन आपको इसमें देखने को मिलेगा। दोस्तों ये कार आपको फ्रंट में डिस्क और रियर में ड्रम ब्रेक्स ऑफर करती है। Guys body coloured O R V Ms और इंडिकेटर इंटीग्रेटेड है। साइड क्लैडिंग आप देख लीजिए, कुछ इस तरह की आपको साइड क्लैडिंग विद डिकैल्स आपको देखने को मिल जाएंगे। कोई भी रिक्वेस्ट सेंसर ऑफर नहीं किया जाता है, मैनुअल की है और मैनुअल की से ही एंट्री आपको इसमें देखने को मिलेगी। पीछे अगर आप आएंगे तो आपको फ्यूल लिड की ऑप्शन दिया गया है, यहाँ पे आप पेट्रोल फिलअप कर सकते हैं और ये केवल आपको पेट्रोल ऑप्शन में ही देखने को मिलती है कार। चलिए बात करते हैं बैक प्रोफाइल की। तो बैक प्रोफाइल आपको कार कुछ इस तरह से ऑफर करी जाती है। टेल लाइट सेटअप आप देख लीजिए, कुछ इस तरह का टेल लाइट सेटअप आपको देखने को मिलेगा। रिफ्लेक्टर की प्लेसमेंट, पार्किंग सेंसर की बात करी जाए तो आपको एक, दो, टोटल दो रिवर्स पार्किंग सेंसर आपको इस कार में ऑफर किए जाते हैं। रेनो की बैजिंग, बूट की बात करी जाए तो बूट भी आपका चाबी से ही खुलने वाला है। Kwid लिखा हुआ है, पीछे बैक कैमरा आप देख सकते हैं। कोई भी रियर वाइपर आपको देखने को नहीं मिलेगा, ना ही डिफॉगर लाइंस यहाँ पे प्रेजेंट हैं। Stop mount lamp, rear spoiler और कोई भी आपको सनरूफ इसमें ऑफर नहीं करी जाती है। एंटीना आपको ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ बाहर है। चलिए बूट खोल के देख लेते हैं। बूट भी आपको मैनुअल की से खोलना पड़ेगा। जब आप बूट खोलेंगे तो आपको कुछ इस तरह का दो सौ उन्यासी लीटर का बूट स्पेस ये कार आपको ऑफर करेगी। काफ़ी अच्छा खासा हम्प है और स्पेस की बात करें तो बहुत ज़्यादा स्पेस आपको यहाँ ऑफर नहीं किया जाता है। ऑब्वियसली माइक्रो एस यू वी है और बहुत सारा ओपन स्पेस, ओपन केबल्स आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी, जो कि ठीक बात नहीं है। इन सबको ढक के रखना चाहिए था। वहीं नीचे आप देख सकते हैं स्पेयर टायर आपको स्टील रिम्स में ऑफर किए जाते हैं और उस पर प्रॉपरली मेंशन है आपका स्पेयर टायर। साइज है one sixty five seventy R fourteen, जो कि सेम साइज है आपका बाकी टायर से। इसको बंद कर देते हैं। पार्सल ट्रे आपको ऑफर करी जाती है। ये रही आपकी कंप्लीट रियर प्रोफाइल। अब समय आ गया है अंदर चलने का, तो अंदर आपको बता दूं कि रिक्वेस्ट सेंसर आपको देखने को नहीं मिलेगा। चाबी से ही ये गाड़ी खुलेगी और चाबी से ही आपको एंट्री मिलने वाली है। दरवाजे की बात करी जाए तो फुल ब्लैक्ड आउट डोर आपको यहाँ पे ऑफर किए जाते हैं। आप लॉक देख सकते हैं, बहुत एंशिएंट टाइप लॉक है। बॉटल होल्डर की प्लेसमेंट, थोड़ा सा स्पेस, काफ़ी हार्ड मटेरियल इस कार में यूज़ किया गया है। कुछ इस तरह से लॉक अनलॉक वाला हैंडल। अंदर घुसने से पहले एक बार ड्राइवर सीट की बात करी जाए तो ड्राइवर सीट आप देख सकते हैं, मैनुअली एडजस्टेबल ड्राइवर सीट्स यहाँ पे आपको ऑफर करी जाती हैं और उसमें भी हाइट एडजस्टेबल नहीं है। केवल इनके सीट्स की बात करें तो आपको प्रॉपर कुशन सीट्स मिलती हैं, लेदर सीट्स नहीं है। मैनुअल वेरिएंट है तो एक्सीलेटर, ब्रेक और क्लच की पोजीशनिंग आप देख सकते हैं। हेडलाइट लेवलर, हेडलाइट्स को आप यहाँ से लेवल कर सकते हैं, लो बीम वाली। O R V M adjust करने का पोजीशन, यहाँ से आप दोनों O R V Ms adjust कर पाएंगे। ए सी के vents surrounded by chrome inserts, key की पोजीशन, मैनुअल की आपको यहाँ से प्लेस करना पड़ेगा। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आप देख सकते हैं, कुछ इस तरह का फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको इस कार में ऑफर किया जाता है। ब्लू, व्हाइट और रेड एसेंट के साथ ये काफ़ी बढ़िया लग रहा है। एक बार स्टीयरिंग देख लीजिए, आपको थोड़ा सा फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग इस कार में ऑफर किया जाता है। लेदर रैप्ड नहीं है। बीच में रेनो का लोगो ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में आप देख सकते हैं, ये काफ़ी बढ़िया लग रहा है। इधर के सारे आपके वॉल्यूम कंट्रोल, सोर्स कंट्रोल्स। वहीं इधर आप देखेंगे तो आपको केवल यहाँ पे फ़ोन के कंट्रोल्स प्लस म्यूट करने का ऑप्शन दिया गया है। क्रूज कंट्रोल आपको इस कार में देखने को नहीं मिलेगा। हेडलाइट्स के कंट्रोल्स, ऑटोमेटिक हेडलाइट्स आपको ऑफर नहीं करी जाती हैं। यहीं पे आप देख सकते हैं आपको वाइपर कंट्रोल्स देखने को मिलेंगे। केवल फ्रंट में वाइपर से रियर वाइपर आपको इस कार में ऑफर नहीं किए जाते हैं। कुछ इस तरह से ऑपरेट होते हैं। चलिए बात करते हैं इंफोटेनमेंट स्क्रीन की। तो कुछ इस तरह की एट इंचेस की आपको इंफोटेनमेंट स्क्रीन इस कार में ऑफर करी जाती है, जो कि एंड्रॉइड ऑटो और एप्पल कार पे सपोर्ट करती है। टच स्क्रीन ये कार आपको ऑफर करती है। ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में उसके आउटर्स आप देख सकते हैं, काफ़ी बढ़िया लग रहे हैं। यहाँ से सारे वॉइस कमांड देने के लिए है।
नीचे आप देख सकते हैं तो ये आपके पावर विंडो के कंट्रोल्स बहुत अटपटे टाइप के हैं लेकिन ठीक है। फ्रंट में आपको पावर विंडो के कंट्रोल्स आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं। लॉक अनलॉक का बटन, हैजार्ड की पोजीशन। वहीं नीचे आप देखेंगे तो एसी के कंट्रोल्स आपको इसमें देखने को मिल जाएंगे। मैनुअल एसी आपको ये कार ऑफर करती है। वहीं नीचे देखेंगे तो एक बारह वोल्ट का सॉकेट, ऑक्स पोर्ट और साथ ही साथ एक यू एस बी पोर्ट भी आपको दिया गया है। थोड़ा सा स्पेस काफ़ी गहरा है और काफ़ी अच्छा खासा सामान आप यहाँ पे रख पाएंगे। थोड़ा और स्पेस मोबाइल वगैरह स्टैंड करने के लिए। गियर नॉब आप देख सकते हैं, फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन ये कार आपको ऑफर करती है। ऑटोमेटिक में भी आपको देखने को मिल जाएगा। रिवर्स गियर लगाएंगे तो आप देख सकते हैं आपको यहाँ पे रिवर्स पार्किंग लाइंस देखने को मिल जाएंगी। मैनुअल हैंड ब्रेक, कोई भी आर्मरेस्ट आपको ये कार ऑफर नहीं करती है। सीट्स आप देख सकते हैं, आपको कुशन्ड सीट, फैब्रिक सीट्स इसमें ऑफर करी जाती हैं। एयरबैग की पोजीशनिंग आपको टोटल दो एयरबैग आपको इस कार में देखने को मिलेंगे। ग्लव बॉक्स आप देख सकते हैं काफ़ी डीप है, ठीक ठाक स्पेस आपको ऑफर किया जाता है। Manual I R V Ms, driver side में कोई भी आपको वैनिटी मिरर ऑफर नहीं किया जाता है। लाइट की पोजीशनिंग जो कि हेलोजन में है, माइक्रोफोन की पोजीशनिंग, को पैसेंजर साइड में भी आपको वैनिटी मिरर ऑफर नहीं किया जाता है। तो एक बार फिर से देख लीजिए, कुछ इस तरह का ये डैशबोर्ड आपको देखने को मिलेगा। चलिए चलते हैं सेकंड रो में। अगर सेकंड रो में चलेंगे तो आप पहले दरवाज़ा देख सकते हैं, आपको बहुत सारा हार्ड मटेरियल यूज़ हुआ है लेकिन बॉटल होल्डर की प्लेसमेंट पीछे नहीं दी गई है। ठीक है, आपको पावर विंडो के कंट्रोल्स दिए हैं, थोड़ा सा ग्रैब हैंडल है, लॉक अनलॉक है और ये पुराना वाला लॉक है लेकिन बॉटल होल्डर नहीं दिया गया है। चलिए अब एक बार अंदर बैठ के देखते हैं, लेकिन अंदर चलने से पहले आप एक बार देख सकते हैं कुछ इस तरह का सीट्स आपको देखने को मिलेगी। रेड एसेंट्स में सीट्स आपको दी गई हैं, रेड और ब्लैक का कॉम्बिनेशन आपको देखने को मिल जाएगा। ये सीट जो मेरे हिसाब से एडजस्टेड है, आपको फ्रंट में कोई भी एडजस्टेबल हेडरेस्ट देखने को नहीं मिलता है। अब फ्रंट में नहीं दिया है तो ऑब्वियसली पीछे भी नहीं दिया होगा। आर्मरेस्ट आपको ऑफर नहीं किया गया है जो कि मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। ये रहा आपका एंटीना जो ऊपर मिसिंग था, ये रहा एंटीना की तार। कोई भी एसी का वेंट और लाइट आपको ऊपर देखने को नहीं मिलेगा। एकदम प्लेन छत है, कुछ भी आपको नहीं है। ग्रैब हैंडल्स की पोजीशन केवल दी गई है। सीटिंग कंफर्ट आप देख लीजिए, थाई सपोर्ट थोड़ा सा लैगिंग है और थोड़ा सा आपका नी रूम लैगिंग है। फिर भी नी रूम तो चल जाएगा लेकिन थोड़ा सा और थाई सपोर्ट इस कार में होना चाहिए था। सेकेंड रो से देखेंगे तो कुछ इस तरह का आपको डैशबोर्ड देखने को मिलेगा। पर्सनली डैशबोर्ड मुझे ठीक लगा। रियर सीट की बात करी जाए तो आपको केवल दो हेडरेस्ट मिलते हैं, वो भी एडजस्टेबल नहीं है, फिक्स्ड हेडरेस्ट दिए गए हैं। रेड और ब्लैक और कुछ टेक्सचर आपको देख सकते हैं, सीट कवर इस तरह के आपको देखने को मिलेंगे। सीट बेल्ट की बात करी जाए तो पीछे की दोनों पैसेंजर्स के लिए सीट बेल्ट आपको ऑफर करी जाती है। ये कार आपको केवल एक पेट्रोल इंजन के साथ देखने को मिलेगी जो कि है वन लीटर का पेट्रोल इंजन, जो प्रोड्यूस करेगा सड़सठ बी एच पी की पावर और इक्यानवे न्यूटन मीटर का टॉर्क। तो दोस्तों ये था आपका complete review of Renault Kwid R X T variant. इस कार के बारे में अपने फीडबैक्स प्लीज कमेंट में जरूर दीजिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करेगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेगा ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।